हरियाणा की अगर हम बात करें तो जेजेपी किंग मेकर साबित होती हुई नजर आ रही है। अतुल जी, आपसे ये जानना चाहूंगी, क्या आप सत्ता की चाबी उनके हाथ है?
देखिए, ये हो सकता है। जो रुझान इस समय तक आ रहे हैं, हमें जो नज़र आ रहा है, उसमें ऐसा लगता है कि ऐसी संभावना हो सकती है। अब ये स्थिति यहाँ तक कैसे पहुँची, तो उसमें दिलचस्प बात ये है कि भाजपा ने जो 370 कश्मीर में 370 आर्टिकल हटाया जाना और राष्ट्रवाद के नाम पे जो वहाँ पे चुनावी प्रचार, चुनाव प्रचार किया था, उसके बावजूद जनता, हालांकि हरियाणा में ये माना जाता है कि फौजी परिवार बहुत बहुत हैं तो इससे राष्ट्रवाद का मुद्दा अच्छा चलेगा, उसके बावजूद हरियाणा की जनता ऐसा लगता है कि खट्टर सरकार से जवाब मांग रही है कि आपके जो वादे हैं, जो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो गवर्नेंस है, वो आपने कितनी दी है। और इसी के साथ ये जुड़ा हुआ है कि ऑपोजिशन जो इतनी बिखराव की स्थिति में नज़र आ रही थी, उसके बावजूद ऑपोजिशन वहाँ से कोई वैनिश नहीं हुई है, ऑपोजिशन फिर भी सामने खड़ी और डटी हुई नज़र आ रही है।
आपने जो विपक्ष की बात की उसी पर मैं आना चाहूँगी। क्या आप इसका क्रेडिट कुमारी शैलजा को देंगे कि उन्होंने किस तरह से अपने इर्द गिर्द हुड्डा साहब को भी अपने खेमे में कर लिया, अशोक तंवर को हालांकि वो नहीं कर पाई, लेकिन आपको लगता है कि क्रेडिट कुछ हद तक कुमारी शैलजा को भी जाता है जो आखिरी वक्त में प्रदेश की कमान संभालने के लिए आई?
देखिए, कुमारी शैलजा जो हैं उनका जो व्यक्तित्व है, और मैं जानता हूँ काफ़ी पुराना कि कांग्रेस में, हरियाणा कांग्रेस में वो सबको साथ लेके चलने की नीति पे चलती हैं, कोई कन्फ्रंटेशन में बिलीव नहीं करती हैं। और इसका जो क्रेडिट है, जो कांग्रेस जिस तरह से गई है, उसका कांग्रेस नेतृत्व को ही क्रेडिट मिलेगा। हालांकि केवल दो ही चुनावी रैलियां राहुल ने वहां पे की हैं, लेकिन जिस तरह से उन्होंने ये समझा कि यहाँ पे एक सेगमेंट है जाट वोट का, जो कि शायद लोग ये देख रहे हैं कि ये किधर को जाएगा या किधर को ये जा, ये लोग जाएं, और उन्होंने अपना पैंतरा बदला, तंवर साहब को बाहर किया अध्यक्ष पद से, हुड्डा साहब को वापस लेके आए, जिससे ये जो स्ट्रैटेजी थी ये बहुत ही कमाल की स्ट्रैटेजी इनकी थी। हालांकि लोग पहले ये कह रहे थे कि ये ये तो अब जाट पार्टी रह के रह, रह गई है, लेकिन उस स्ट्रैटेजी ने इनको डिविडेंड्स पे किए हैं और उससे ये क्लियर हुआ है कि जो जो जनता, जो वोटर जो इनसे सरकार से, खट्टर सरकार से जवाबदेही मांग रहे थे, वो कहीं ना कहीं ऑपोजिशन को देख रहे थे कि ऑपोजिशन हमें कोई वायबल लीडर देता है, सामने कोई वायबल लीडर देता है, तो वो हुड्डा हुड्डा की तरफ कांग्रेस और जेजेपी में दुष्यंत की तरफ गए हैं।
इससे इतर एक और सवाल जो आ रहा था वो था कि हरियाणा में डेरा सच्चा सौदा अक्सर ये कहा जाता था कि बहुत डिसाइसिव रोल प्ले करते हैं, तो इस बार डेरा सच्चा सौदा ने कितना डिसाइसिव रोल प्ले किया और क्या उनकी वजह से ये चीज़ें मिली? थोड़ी नाराज़गी थी बीजेपी सरकार से दलितों की, इस वजह से कांग्रेस की तरफ रुख किया।
देखिए, डेरा सच्चा सौदा के जो प्रमुख हैं राम रहीम, वो जेल में हैं और स्पष्ट तौर पे उतना क्लियर उनके पास कोई लीडरशिप नहीं है। लेकिन ये स्थिति ऐसा नहीं है कि पिछले लोकसभा चुनाव में नहीं थी, लोकसभा चुनाव में भी यही स्थिति थी, लेकिन इस बार लोकसभा चुनाव में फिर भी नेता लोग इनकी नाम चर्चा में जा रहे थे और इनसे सपोर्ट मांग रहे थे, लेकिन इस बार आ, कोई इस तरह का आ, सामने स्पष्ट चीज़ नज़र नहीं आई। लोगों ने, <clears throat> मुझे ये लगता है कि डेरे के लोगों ने भी अपने ही विवेक से और अपनी ही धारणाओं के हिसाब से वोट दिया है। और ये धारणा तो स्पष्ट है कि डेरे के लोग पहले से भी कह रहे थे कि बीजेपी को हमें मज़ा चखाना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि लोकसभा में नहीं ये कह रहे थे, लेकिन लोकसभा का जो जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है वो बहुत बड़ी होती है और बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं एक दूसरे को कट भी कर देते हैं। विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटी होती है, तो इसलिए वहाँ पे कोई भी एक फैक्टर ज़्यादा उभर के रोल प्ले कर सकता है।
सर, बीजेपी का इस बार नारा था पचहत्तर पार, अब की बार पचहत्तर पार, तो पचहत्तर के इर्द गिर्द तो फटकते हुए भी नजर नहीं आ रहे। फिलहाल जो स्थिति नजर आ रही है पचास का आंकड़ा छू ले वो भी उनके लिए बहुत होगा। लेकिन आपको क्या लगता है खट्टर सरकार ने जो वादे किए थे वो पूरे नहीं कर पाए, इस वजह से ऐसा हुआ, या जो सेंटर की पॉलिटिक्स लेकर बीजेपी वहां का चुनाव लड़ने गई थी सेंटर के मुद्दों को, उसका उन्हें नुकसान हुआ?
देखिए, हरियाणा में वैसे देखा जाए दस की दस सीटें, लोकसभा सीटें भाजपा ने जीती थीं और शायद कोई भी ये कहता कि भाजपा की अगर रणनीति उस समय कामयाब रही है तो इस बार भी उसी रणनीति से चला जाए, और अगर लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं राष्ट्रीय मुद्दों पर और तो राष्ट्रीय मुद्दों के साथ लेके चला जाए। लेकिन कहीं ना कहीं अगर ये आंकड़ा बढ़ता, जो कि अभी हो सकता है कि थोड़ा सा बढ़े, पिछली बार इनके पास सैंतालीस, नब्बे में से सैंतालीस सीटें थी, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये बढ़े, लेकिन अगर ये पचहत्तर पार या सत्तर के पास ऐसा पहुंचे तो फिर तो क्लियरली खट्टर सरकार ने जो प्रशासन दिया उसकी कामयाबी मानी जाएगी। लेकिन जिस तरह का रुझान हमें लग रहे हैं और इस तरह से नहीं लग रहा है कि वो कहीं भी इस आंकड़े के आसपास होंगे, इसका मतलब ये कि जो एक इंक्रीमेंटल गेन जो आपके प्रशासन से, भाजपा के प्रशासन से और भाजपा के ग्रास रूट पे काम करने से जो मिल सकता था वो उनको नहीं मिला है। और हालत यहाँ तक है कि ये भी हो सकता है, अभी अभी अर्ली राउंड्स हैं तो और राउंड आने हैं वोटिंग के, लेकिन जिस तरह से जेजेपी को सीटें आती नज़र आ रही हैं रुझानों के मुताबिक, और जहां पे भाजपा अटकी हुई है इस समय हरियाणा में, उसमें ऐसा भी हो सकता है कि भाजपा को जेजेपी की तरफ देखना पड़े कि अब हमें आगे के लिए सपोर्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा।
इस, इसी बात पर आप आती हूँ कि आपको ऐसा, अगर ऐसी स्थिति बनती हुई नज़र आती है तो आपको क्या लगता है जेजेपी किन के साथ जाना, जाना ज़्यादा पसंद करेगी? क्या अभी भी हुड्डा साहब भी तो चुपचाप बैठे नहीं होंगे? अभी हमने देखा उन्होंने पत्रकारों से बात की और उन्होंने कहा सरकार हम ही बनाएंगे। तो क्या आपको लगता है कि वो परमुटेशन कॉम्बिनेशन सब खोजना शुरू कर दिए होंगे, कांग्रेस भी, जेजेपी भी और बीजेपी भी?
जी, हमें सूत्रों से यही खबरें मिल रही हैं कि ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन खोजे जा रहे हैं और बिल्कुल अगर ऐसी स्थिति उभरी तो फिर जेजेपी किंगमेकर के रोल में हो सकती है। लेकिन आम बात यह है कि जो भी कोई छोटा दल होता है जो अपनी अपनी अस्तित्व के लिए लड़ रहा होता है, जैसे कि आईएनएलडी की वारिस जो जेजेपी उभर के आ रही है, वो एक अस्तित्व की लड़ाई है उसके लिए। जो भी ऐसी पार्टी अस्तित्व के लिए लड़ रही होती है उसके नेता जो हैं वो कहीं पे सत्ता में साझीदार या सत्ता में पूरी तरह से नज़र आना चाहते हैं, क्योंकि उससे उनका रुतबा बढ़ता है और इसलिए पॉसिबिलिटी जो है, संभावना जो है, वो उनकी भाजपा की तरफ झुकने की हो सकती है।
सर, लेकिन अगर अभी बात करें ट्रेल्स जो हम देख रहे हैं उसमें कैप्टन अभिमन्यु जो कि मंत्री भी हैं वो भी ट्रेल करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा दो तीन और मंत्रियों के नाम भी उस सूची में है जहां वो पीछे चल रहे हैं। ये जानना चाहती हूँ कि क्या वो मुद्दे रहे जिसको खट्टर सरकार डिलीवर नहीं कर पाई और आज ये स्थिति उनके लिए आई, और कांग्रेस ने किस पर अच्छी परफॉर्मेंस दी है?
देखिए, जहाँ तक मुद्दों की बात है तो मुद्दों पे तो राष्ट्रीय मुद्दे लेके ही ये लोग चले हैं, जबकि कांग्रेस बार-बार ये कहती रही और, और पार्टियों ने भी ये सवाल उठाया कि बेरोज़गारी बहुत बढ़ गई है और, और जाट आरक्षण का मुद्दा अलग से चल रहा था।
जाट आरक्षण।
आ, लेकिन ये स्पष्ट इससे होता दिख रहा है कहीं पे कि आ, जो जाट, आ, जो जाट बाहुल्य वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, सीटें हैं, वहाँ पे अभी भी जाटों ने पूरी तरह से जिस तरह उन वो जो वायलेंट एजिटेशन हुआ था और जिस तरह से बाद में क्रैकडाउन किया पुलिस ने, उसमें भाजपा को पूरी तरह से माफ़ नहीं किया है। भाजपा ने 20 सीटें दी थी, इस उसका एक नुकसान इनको झेलना पड़ा है।